Hello everyone. So guys, किसी व्यूअर की एक रिक्वेस्ट थी कि सर ये both या both of, either, either of, neither, neither of क्या होता है। हालांकि मैंने ज़रूर कोई वीडियो ज़रूर इस पे बनाया होगा क्योंकि बहुत सारे वीडियोज़ हैं, बट फिर भी मैं एक समझाता हूँ। एक बुक है मेरे पास, बुक में कुछ लिखा हुआ है, आप देख लीजिए। तो मैं इस बुक को रीड आउट करता हूँ और इसको समझाता हूँ। और ये किसी इंडियन राइटर की किताब नहीं, एक अंग्रेज की लिखी हुई किताब है। सो, <laughs> मतलब ये रेमंड मर्फी ने लिखी है इस बुक को। तो देखते हैं कि उनके विचार कैसे हैं both, either और neither के बारे में। चलिए गाइस शुरू करें। ओके, here we go. तो पहले मैं पढ़ता हूँ, फिर आपको धीरे-धीरे अपने स्टाइल में समझाऊंगा। यहाँ लिखा है both, either, neither. यहाँ पर एक चित्र बनाया है। मुझे इस तरह की किताबें अच्छी लगती है, जब इंग्लिश टू इंग्लिश समझाते हैं तो मुझे अच्छा लगता है। देखिए यहाँ लिखा है, ए में लिखा है कि we use both, either, neither to talk about two things और पीपल। यानी कि जो तीनों जो आप देख रहे हैं ना, चाहे both हो, either हो या neither हो, भैया बात तो सिर्फ दो की करेंगे, चाहे वो दो चीजें हो या दो लोग हो, दो से ज्यादा की बात नहीं हो सकती है, समझ रहे हैं। लेकिन जब ये तीनों ही चीज दो को रिप्रेजेंट करते हैं तो फिर ये तीन आइटम क्यों है? तो फिर both कब आएगा, either कब आएगा और neither कब आएगा, ये डिफरेंस समझना बहुत जरूरी है। यहां पर देखिए, यहां पर ये एक ब्लैक पिक्चर है और ये भी एक ब्लैक पिक्चर है, और यहां पर लिखा हुआ है both और यहां पर एक प्लस का निशान है। इसका मतलब है कि कोई भी दो आइटम हो, हम अगर दोनों को एक कर दे तो हम both लगाएंगे। जैसे कि दोनों हंस रहे हैं तो both are laughing, दोनों रो रहे हैं both are crying. तो सबसे पहले मैं both की बात करूं, थोड़ा आपको अपने स्टाइल में समझाता हूं, देख लीजिए। both का मतलब भी है कि या तो दो चीजें हो या टू पीपल हो, पीपल। लेकिन आप हमेशा याद रखिएगा कि both जब भी यूज होगा तो सिर्फ पॉजिटिव सेंटेंस में यूज होगा, आप नेगेटिव नहीं कर सकते। मैं लिख देता हूं कि नो नेगेटिव, कोई नेगेटिव आप नहीं बोल सकते। <clears throat> यानी कि अगर, अगर मैं चित्र के माध्यम से आपको समझाऊं, एक मिनट दीजिएगा। मान लीजिए कि यहां पर एक लड़की है, ओके, और यहां पर एक लड़का है। अब मैं बोलूं कि दोनों हंस रहे हैं। अब ये दोनों किसी एक एक्शन को परफॉर्म कर रहे हैं, इसीलिए वहां पर प्लस था कि ये प्लस ये, ये दोनों किसी एक एक्शन को परफॉर्म कर रहे हैं। तो अब मैं इंग्लिश में कैसे बोलूंगा, ये तो पॉजिटिव है, नेगेटिव तो है नहीं, तो मुझे बोलना होगा, मैं उनको both कह सकता हूं, एक मिनट, both, इनके साथ मुझे प्लूरल वर्ब लगाना होगा कि both are laughing, दोनों हंस रहे हैं, वन प्लस वन, दोनों किसी एक एक्शन को परफॉर्म कर रहे हैं। दोनों और तुम्हारे बारे में बातें कर रहे हैं, मैं क्या बोलूँगा कि both are talking about you, दोनों। लेकिन आप ऐसा नहीं कर सकते कि दोनों तुम्हारे बारे में बातें नहीं कर रहे हैं। आप ऐसे नहीं कर सकते कि both are not talking about you, talking about you, ये गलत है। स्पोकन इंग्लिश में आपने खूब सुना होगा, बट ये गलत है। आप ऐसा नहीं कह सकते कि दोनों यहाँ नहीं आ रहे हैं। आप ये नहीं कह सकते कि both are not coming here, ये गलत है, दिस इज रॉन्ग। तो both में ये समझना बहुत जरूरी है कि जब भी इस्तेमाल होगा पॉजिटिव के लिए इस्तेमाल होगा। ओके फाइन, ये both है। आप both के साथ आप यहां ऑफ लगा दीजिए। ऑफ के बाद ऑफ कोर्स दो आइटम है तो प्लूरल होगा, आप प्लूरल का इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी कि आप ऐसे भी कह सकते हैं कि both ऑफ, अगर वहां दो चार लड़के हैं, मान लीजिए कि एक मिनट में आपको ऐसे दिखाता हूँ, चार तो नहीं <laughs> दो की बात हो रही है, जैसे ये दो लोग हैं, या तो आप इनको both बोलेंगे, लेकिन आप चाहें तो both ऑफ बोल करके आप अगर इनके बारे में बात करेंगे तो इनको आप दे करके बात करते हैं ना कि वो लोग आ रहे हैं तो दे आर कमिंग, तो अब दे ना बोल करके ऑफ के बाद आपको क्या कर देना है, इसका ऑब्जेक्टिव वाला लगाना है देम, तो आप both के बाद देम लगाएंगे। कैसे? ऐसे कि both of देम। अब बोला है कि दोनों आ रहे हैं, both of them are coming here, ऐसे कर देंगे आप। ओके, दोनों हंस रहे हैं, both of them are laughing. ठीक है, तुम दोनों, जैसे मेरे सामने दो लोग, मैं कह रहा हूँ तुम दोनों मुझे परेशान कर रहे हो, मैं ऐसे बोल सकता हूँ कि both of you, both of you are disturbing. ये होता है both. तो both एकदम आपके क्लियर हो रहा होगा, समझ में आ रहा होगा। पॉजिटिव में इस्तेमाल होगा, नेगेटिव में नहीं इस्तेमाल होगा। चलिए देखते हैं। ओके, ये आपका both है। इधर में देखिए क्या लिखा हुआ है, इधर में यहां एक क्वेश्चन मार्क है, बीच में और है, यहां भी एक क्वेश्चन मार्क है। इसका मतलब है कि है तो दो, लेकिन या तो ये या ये, दोनों में से कोई एक। दो बाथरूम है मान लीजिए, और आप कहते हैं यार कौन सा यूज करूं, भाई कोई भी कर ले, तो कोई भी कर ले means you can use either. अगर दो है तो either, हम ये नहीं कह सकते you can use any bathroom, any दो से ज्यादा के लिए होता है। अगर सिर्फ दो है और कोई कहता है यार कौन सा वाला इस्तेमाल करूँ, यार कौन कौन सी कार चलाऊं, दो कार है, अब यू कैन ड्राइव एनी, तो एनी नहीं बोलना है। हम स्पोकन इंग्लिश में एनी बोलते हैं, यू कैन ड्राइव एनी ऐसा बोलते हैं। लेकिन अगर आप बिल्कुल grammar सटीक जाएंगे तो आपको भैया either का ख्याल रखना है। कब? जब वो दो हो, तीन नहीं।
तो ये मैं बार बार स्पोकन इंग्लिश क्यों कहता हूँ बीच में कि स्पोकन इंग्लिश में ना आप माने ना माने इंसान गलत भी बोल देता है, कोई पकड़ भी नहीं पाता है। अब वो either की जगह एनी बोल देगा तो कौन पकड़ लेगा भाई। तो इसीलिए जो रिटन इंग्लिश होता है ना, वहाँ पर इस तरह के क्वेश्चन आते हैं जानबूझ करके। वहाँ पर आपको ख्याल रखना है कि दो होना चाहिए और दोनों में से किसी एक की बात हो कि भाई दोनों में से तू कोई भी यूज़ कर ले, दोनों में से तू कोई भी पढ़ ले, और दो किताबें कोई भी पढ़ ले, तो यहाँ पर either आप बोलेंगे, ठीक है। और दोनों पढ़ ले मतलब ये भी पढ़ ले प्लस ये भी पढ़ ले। आप देख लीजिए अगर प्लस है तब तो both, लेकिन या तो ये या ये, तो either का इस्तेमाल करेंगे। I think इतना काफी होगा। फाइन। neither में क्या लिखा हुआ है, दो आइटम तब भी है लेकिन क्रॉस लगा हुआ है कि ना तो ये ना ही ये। एग्जाम्पल्स यहां पर देखते हैं फिर मैं आपको समझाऊंगा। यहां पर लिखा हुआ कि रोज मैरी हैज टू चिल्ड्रन, कोई रोज मैरी है उसके दो बच्चे हैं। अब है कि both आर मैरिड, तो both हमने क्यों लगाया, क्योंकि पहला वाला भी मैरिड है प्लस दूसरा वाला भी मैरिड है, तो दोनों दो लोग सेम है, दोनों मैरिड है, दोनों आ रहे हैं, दोनों जा रहे हैं, दोनों उदास हैं, तो हम both का इस्तेमाल करेंगे, both आर मैरिड। तो both का मतलब कि द टू चिल्ड्रन, दोनों के दोनों बच्चे उसके शादीशुदा है। यहाँ देखिए, वुड you like tea और कॉफी। अब अगर आपको कोई और करके बोले कि भाई चाय लोगे या कॉफी लोगे, बात दो की हो रही है, तो या तो चाय लोगे या कॉफी लोगे, क्या लोगे। अब आप कह रहे हो यू कैन हैव either, तो either का मतलब है कि या तो चाय या कॉफी, दोनों में से कोई भी, दोनों में से कोई भी। वुड यू लाइक टी और coffee, you can have either, आप कोई भी ले सकते हो, चाय और कॉफी लो, क्या लोगे, आप कोई भी ले सकते हो, यू कैन हैव either. अगर आप बोलते हो यू कैन हैव both, मतलब बंदा चाय भी ले लेगा और कॉफी भी ले लेगा। आप समझ आ रहे हैं? Do you want to go to the cinema और द थिएटर, आप सिनेमा जाओगे या थिएटर जाओगे? बंदा कहता है neither, ना तो सिनेमा ना theatre, I want to stay at home. तो neither का मतलब है कि नॉट द सिनेमा और द थिएटर. मैं थोड़ा अपने स्टाइल से समझाता हूं, फिर हम बात करेंगे आगे। देखिए गाइस, both आप समझ चुके हैं, either neither को थोड़ा ढंग से समझाता हूं आपको। होता क्या, either में अभी आपने देखा कि either का मतलब है कि दोनों में से कोई भी। ओके, यहाँ पर एक ये बाथरूम है और एक और बाथरूम है, ठीक है, और यहाँ एक बंदा है, इसने सवाल पूछा कि भाई साहब यार मुझे ना बाथरूम यूज़ करना है, मैं कौन सा यूज़ करूँ, ये वाला करूँ या ये वाला करूँ? और सामने वाले ने कहा यार कोई भी कर ले यार, दोनों में से कोई भी कर ले, दोनों में से कोई भी कर ले। तो कैसे बोलेगा? वैसे बोलेगा यू कैन use either. वो खाली either पे भी रुक सकता है, वो either of द बाथरूम्स भी कह सकता है, उसके ऊपर है, वो either पे भी रुक सकता है, you can use either. Okay fine.
अब इधर तो हो गया कि दोनों में से कोई भी, ओके। हम्म, एक है यहाँ पर neither. neither में सेम चीज़ें हैं, यहाँ भी दो आइटम है, लेकिन आपने बोला कि यार मैं कौन सा बाथरूम यूज़ करूँ, उसने बोला कि तू ये भी नहीं कर सकता और तू ये भी नहीं कर सकता, दोनों ही मना है, दोनों में से कोई भी नहीं। तो आप क्या करेंगे, आप तुरंत बोलेंगे neither. neither का मतलब है कि दोनों में से कोई भी नहीं। यानी कि अगर सेंटेंस हम देखें तो दो लड़कियां हैं, मैं बोलूँ यार दोनों नहीं पढ़ रहे हैं, तो मैं ऐसे बोलूँगा neither of them, neither of them. और neither में आपको कभी भी आर नहीं लगाना है, ये सिंगुलर लगाना है। Neither of them is studying, दोनों में से कोई नहीं पढ़ रहा है। ओके फाइन। मान लीजिए कि आपके पास दो मोबाइल फ़ोन्स हैं और दोनों ही काम नहीं कर रहे हैं, तो आप क्या बोलोगे, neither is working, neither is working, दोनों ही काम नहीं कर रहे। जैसे आपने बोला neither is working, neither सुन के ही लग जाएगा अच्छा दो आइटम है, दोनों ही काम नहीं कर रहे। आप neither are नहीं बोल सकते, both के साथ आपको आर बोलना है, neither के साथ आपको आर नहीं बोलना है। ओके, तो neither of them भी कह सकते हैं या neither डायरेक्ट neither भी कह सकते हैं। ओके, अब हम किताब को पढ़ते हैं गाइस। चलिए देखिए, लिखा है compare either and neither. Either और neither को देखिए। Would you like tea और कॉफी, आप चाय लेंगे या कॉफी लेंगे? आपने बोला either, आपने जवाब में बोला either, तो either का मतलब है कि I don't mind, चाय दे दो या कॉफी दे दो, कोई भी दे दो, दोनों मत दो, दोनों में से कोई एक दे दो। अब समझ में आ रहा है either का मतलब, ठीक है। I don't want either, I don't want either. अगर आपको चाहिए तो आपने बोला कि either कोई भी चलेगा, और नहीं चाहिए तो I don't want either. तो either का मतलब कि ना मुझे चाय चाहिए ना मुझे कॉफी चाहिए, आपको ऐसे बोलना होगा। आप वहां पर नहीं बोल सकते कि don't want neither. Okay fine. या आप कह सकते हैं neither, मुझे कोई भी नहीं चाहिए। अगर किसी ने पूछा आपको चाय चाहिए कॉफी चाहिए, या तो बोल दो कि I don't want either या neither. अगर आप डोंट लगाएंगे तो आप neither नहीं लगा सकते, आपको either बोलना पड़ेगा, ठीक है। और अगर आप डायरेक्ट neither कहते हैं कि I want neither, मुझे कोई नहीं चाहिए, ये होता है। कैसे वो नथिंग में कहते हैं कि I do nothing, लेकिन अगर आप डोंट और इजेंट वगैरह लगाएंगे तो फिर आप नथिंग नहीं बोल सकते, आप बोलेंगे I don't do anything. तो उसी तरीके से आपको ख्याल रखना है। अगर आपको neither बोलना है तो आपके not what don't want नहीं लगाना होगा। I want neither, मुझे कुछ नहीं चाहिए, दोनों में से कोई नहीं चाहिए। ओके, अब देखिए both either neither, इसके बाद क्या आता है, एक नाउन आता है। जैसे both जब भी आप बोलेंगे तो both के बाद जो नाउन आएगा वो प्लूरल आएगा। ओके, यानी कि both windows, both books, both children. Okay, either और neither जब आप बोलेंगे इसके बाद आपको क्या लगाना है, सिंगुलर नाउन लगाना है, यानी कि either window, either book, either child, या neither window, neither book, neither child. इसका ख्याल रखना है। जैसे यहाँ लिखा है कि last year I went to Paris, last year मैं पेरिस गया, एंड रोम, मैं रोम भी गया। आई लाइक्ड both सिटीज, जैसे यहाँ इसने both बोला तो इसने सिटीज बोला कि मुझे दोनों ही शहरें पसंद आई, वेरी मच, बहुत ज़्यादा। अब देखिए, first I worked in an office, पहले मैं एक ऑफिस में काम करता था, and later in a shop, फिर मैं बाद, बाद में एक दुकान पे काम करता था, ठीक है। Neither job was very interesting, अब जैसे इसने neither बोला तो जॉब्स नहीं बोला, जॉब बोला कि दोनों में से कोई भी जॉब, यानी कि ना तो ये ना ही ये, ये वाली फीलिंग है, इसलिए सिंगुलर है। दोनों में से कोई भी जॉब वाज, uh, वेरी इंटरेस्टिंग, कोई भी जॉब इंटरेस्टिंग नहीं था। समझ में आ रहा है? ऐसे वो चाहता तो neither of देम कह सकता है आराम से, neither of देम भी कह सकता है। Okay, there are two two ways from here to the station, there are two ways, दो रास्ते हैं यहाँ से स्टेशन का। You can go either way, तुम कोई भी एक रास्ते से जा सकते हो। तो either के बाद वे है, वेज नहीं है। तो इससे साबित होता है कि आप either या neither के तुरंत बाद अगर कोई नाउन लगाएंगे वो सिंगुलर होगा, वो अकेला होगा, ठीक है। अभी मैं ऑफ की बात नहीं कर रहा हूं। अगर आप ऑफ लगाते हैं, जैसे आप कहते हैं both of, either of या neither of, तब क्या होगा देख लेते हैं। neither of my parents, जब आप ऑफ लगाएंगे तो आपको यहां पर प्लूरल दिखाना पड़ेगा कि neither of my parents, उसके बाद आपको सिंगुलर, अ, वर्ब दिखाना है कि neither of my parents is English, are नहीं बोल सकते, यानी कि मेरे जो पेरेंट्स हैं उनमें से कोई भी इंग्लिश नहीं है, यानी कि अंग्रेज नहीं है। I haven't read either of these books, आप जैसे ऑफ लगाएंगे तो ऑफ के बाद आपको प्लूरल लगाना है, ऑफ के बाद आपको बोलना है either of, uh, these pens, either of these books, ऐसे आपको बोलना है। You can say both of, यहां देखते हैं, ये तो शॉर्टकट में यहाँ लिखा है, यहाँ देखते हैं I like both of those pictures, यानी कि जैसे मैं both ऑफ कह रहा हूं तो मैं दोज भी लगाकर बोल सकता हूं कि I like both of those pictures, these pictures, ऐसे I like both those pictures. तो आप ऐसे भी कह सकते हैं, यहाँ पर बता रहा है कि आप both के बाद ऑफ लगाते हैं और फिर आप कहते हैं दोज, आप बिना ऑफ के भी कह सकते हैं कि I like both those pictures, ऐसे भी आप कह सकते हैं। Both of Anne's sisters are married, यानी कि जो एन है उसकी दोनों बहनें शादीशुदा है, या आप ऐसे भी कह सकते हैं कि both Anne's sisters are married. Okay, फाइन गाइस, बस खत्म ही है। both of देम कह सकते हैं, neither of us भी कह सकते हैं। जैसे both of देम हो गया, either of us हो गया, neither of you हो गया, ऐसे बोल सकते हैं। यानी कि Ann has got two sisters, Ann के पास दो बहनें हैं, both of them are married, दोनों शादीशुदा है। Tom and I didn't eat anything, Tom और मैंने कुछ भी नहीं खाया। Neither of us was hungry, हम में से कोई भी भूखा नहीं था। Who are those two people, वे दो लोग कौन है। I don't know either of them, मुझे उनमें से किसी एक के बारे में पता नहीं है। तो कुछ आया गाइस समझ में? ये कुछ सॉल्व करने के लिए है, तो आप, आप अगर चाहें तो इसका एक स्क्रीनशॉट लेके आप ये सारे क्वेश्चंस को कर सकते हैं गाइस। ले लीजिए स्क्रीनशॉट। इधर यही सब लगाना है आपको, देखिए both, either, neither, ये सब लगाना है। ऑफ का भी इस्तेमाल करना अगर ज़रूरी है तो। ओके, तो यही था दोस्तों, काफ़ी कुछ मैंने आपको बता दिया। देखिए यहाँ पर देम भी लगा हुआ है ना, तब भी यहाँ पर इज है, इसका ख्याल आपको रखना है। neither of देम या neither of these books भी बोलेंगे ना, तो बुक्स के बाद आर नहीं लगाना है, इज ही लगाना है। क्लियर है? तो जिन्होंने पूछा है होप कि उनके समझ में आया होगा, नहीं आया तो फिर ठीक है, आप कमेंट में लिखिएगा, फिर देखा जाएगा। तो बस आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care, keep practicing and have fun. Thank you.